नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये वैसे सवाल होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IAS, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF और एनडीए जैसी परीक्षाओं में ये सीधे-सीधे सवाल पूछ लिए जाते हैं। आज के सेशन की शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ। कल हमने आपसे पूछा था, स्कॉट मॉरिसन निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री पद के लिए पुनर्निर्वाचित होंगे? A New Zealand, B Fiji, C Australia या डी इनमें से कोई नहीं। स्कॉट मॉरिसन ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री के रूप में पुनर्निर्वाचित हुए हैं। बीते दिनों हुए आम चुनाव में मॉरिसन के नेतृत्व वाले लिबरल नेशनल गठबंधन ने अप्रत्याशित जीत हासिल की है। अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो इसकी राजधानी कैनबरा है। सभी महाद्वीपों में ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है। न्यूजीलैंड भी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के तहत ही आता है। ऑस्ट्रेलिया दुनिया में यूरेनियम का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक और सबसे बड़ा रिसोर्स बेस है। तो कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। आज के सेशन का पहला सवाल है, शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक किस स्थान पर आयोजित की जा रही है? A Islamabad Pakistan, B Beijing चीन, सी बिश्केक किर्गिस्तान या डी सेंट पीटर्सबर्ग रूस। शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की परिषद यानी सीएफएम की बैठक किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में आयोजित की जा रही है। 21 और 22 मई को होने वाली इस बैठक में विदेश मंत्री सुषमा स्वराज भारत का प्रतिनिधित्व कर रही हैं। बात अगर शंघाई सहयोग संगठन की करें तो यह सैनिक, राजनैतिक और आर्थिक सहयोग संगठन है। इसकी स्थापना 2001 में हुई थी और इसका मुख्यालय चीन के बीजिंग में है। इसके सदस्य देशों में चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान शामिल हैं। वर्ष 2005 में भारत और पाकिस्तान को इस समूह में पर्यवेक्षकों के तौर पर शामिल किया गया था। दोनों देशों को वर्ष 2017 में पूर्ण सदस्य का दर्जा मिल गया है। तो प्रश्न एक का सही जवाब होगा ऑप्शन सी बिश्केक किर्गिस्तान।
प्रश्न दो, इसरो द्वारा लॉन्च किया जा रहा उपग्रह रीसैट टू बी किससे संबंधित है? A anti missile weapon, B मौसम की जानकारी, सी मंगल ग्रह पर शोध या डी रडार इमेजिंग। इसरो द्वारा लॉन्च किया जा रहा उपग्रह RISAT two B radar imaging से संबंधित है। रीसैट टू बी उपग्रह को 22 मई यानी कल सुबह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से PSLV C forty six rocket से लॉन्च किया जाएगा। 300 किलोग्राम के रीसैट टू बी सैटेलाइट के साथ सिंथेटिक अपर्चर रडार इमेजर भेजा जा रहा है। इससे बादल या घनघोर अंधेरे की स्थिति में भी ऑब्जेक्ट की सही तस्वीर भेजी जा सकेगी। इस उपग्रह का इस्तेमाल टोही गतिविधियों, रणनीतिक निगरानियों और आपदा प्रबंधन में किया जाएगा। इसरो ने निकट भविष्य में रीसैट जैसे छह सैटेलाइट लॉन्च करने की योजना बनाई है। इनमें रीसैट टू बी के बाद RISAT two B R one, RISAT two B R two, RISAT one A, RISAT one B, RISAT two A शामिल हैं। तो प्रश्न दो का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, रडार इमेजिंग। प्रश्न तीन, हाल ही में निम्नलिखित में से किस नापतौल इकाई की परिभाषा बदली गई है? A kilogram, B candela, C metre या डी हेक्टेयर। हाल ही में नापतौल की इकाई किलोग्राम की परिभाषा बदली गई है। भारत समेत दुनिया के कई देशों ने नापतौल की सात आधार इकाइयों में से चार यानी किलोग्राम, केल्विन, मोल और एम्पियर की नई परिभाषा को स्वीकार कर लिया है। सीएसआईआर यानी वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला में इन चारों नापतौल इकाइयों की नई परिभाषा अपनाने की घोषणा की गई है। अंतर्राष्ट्रीय नापतौल विज्ञान संगठन के 60 स्थायी देशों और 41 संबद्ध देशों ने 20 मई को विश्व नापतौल विज्ञान दिवस के मौके पर नई परिभाषा को स्वीकार किया है। अब सभी एसआई यूनिट्स की परिभाषा प्राकृतिक स्थिरांकों पर आधारित हो गई है। मीटर, सेकंड और कैंडेला की इकाइयां पहले से ही प्राकृतिक स्थिरांकों पर आधारित थीं। तो जैसा कि हमने एक्सप्लेनेशन में आपको बताया कि कैंडेला, मीटर और हेक्टेयर की परिभाषाएं पहले से ही स्थिरांकों पर आधारित हैं, तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए किलोग्राम। प्रश्न चार, पश्चिमी घाट के किस क्षेत्र में अमरेंथस यानी राजगिरा या चौलाई की एक नई प्रजाति की खोज की गई है? A Goa, B Kerala, C Tamil Nadu या डी महाराष्ट्र। पश्चिमी घाट के केरल में अमरेंथस की नई प्रजाति की खोज की गई है। केरल राज्य के तीन कॉलेजों और क्षेत्रीय कैंसर केंद्र तिरुवनंतपुरम के शोधकर्ताओं की एक टीम ने केरल के दक्षिणी पश्चिमी घाटों से खाद्य पौधों की नई प्रजाति एमरेंथस को खोज निकाला है। यह प्रजाति उच्च पोषण वाली है, जिसे खाद्य पदार्थ और दवाइयों दोनों के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा।
बात पश्चिमी घाट की करें तो यह जैव विविधता के हॉटस्पॉट क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। यहाँ दुर्लभ वनस्पतियां और जीव जंतु पाए जाते हैं। यह महाराष्ट्र और गुजरात की सीमा पर ताप्ती नदी से शुरू होकर देश के दक्षिणी सिरे तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक फैला हुआ है। इसकी लंबाई लगभग 1600 किलोमीटर है। इसका विस्तार छह राज्यों में है और ये राज्य हैं तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात। तो प्रश्न चार का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, केरल। प्रश्न पांच, भारत में आतंकवाद विरोधी दिवस यानी एंटी टेररिज्म डे कब मनाया जाता है? ए 21 अगस्त, बी 30 जनवरी, सी 22 मई या डी 21 मई। भारत में 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। एंटी टेररिज्म डे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या से जुड़ा हुआ है। 21 मई 1991 को तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में एक रैली के दौरान आतंकी संगठन एलटीटीई यानी liberation tigers of Tamil Eelam ने तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या कर दी थी। हर साल 21 मई को आतंकवाद के समाज विरोधी कार्यों से लोगों को अवगत कराने के लिए एंटी टेररिज्म डे मनाया जाता है। तो प्रश्न पांच का सही जवाब होगा ऑप्शन डी 21 मई। प्रश्न छह, भारतीय वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो ने not all animals migrate by choice अभियान की लॉन्चिंग निम्नलिखित में से किसके साथ मिलकर की है? A UNESCO, B World Wildlife Fund for Nature, C संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम या D International Union for Conservation of Nature. भारतीय वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो ने not all animals migrate by choice अभियान की लॉन्चिंग संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के साथ मिलकर की है। भारतीय वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो ने not all animals migrate by choice अभियान की लॉन्चिंग संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के साथ मिलकर की है। 22 मई को आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस से ठीक पहले इस अभियान की लॉन्चिंग का मकसद देश भर में बड़े हवाई अड्डों पर इस बारे में जागरूकता का प्रसार करना है। इस अभियान के तहत बाघ, पेंगोलिन, स्टार टॉर्टोइज और टोके गेको को शामिल किया गया है। तो प्रश्न छह का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। प्रश्न सात, आठवें भारत म्यांमार कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? A Visakhapatnam, B Port Blair, C Sittwe बंदरगाह या डी कोच्चि।
आठवें भारत म्यांमार कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल का आयोजन पोर्ट ब्लेयर में शुरू हुआ है। 28 मई तक होने वाले इस आयोजन का मकसद आतंकवाद, अवैध मत्स्यन, नशीले पदार्थों की तस्करी, मानव तस्करी, अवैध शिकार और अन्य अवैध गतिविधियों में दोनों देशों के साथ मिलकर कार्यवाही करना है। तो प्रश्न सात का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, पोर्ट ब्लेयर। प्रश्न आठ, नासा ने हाल ही में कहां पर पानी के साक्ष्य का पता लगाया है? ए मंगल, बी टाइटन उपग्रह, सी अल्टिमा थुले या डी इनमें से कोई नहीं। नासा ने हाल ही में अल्टिमा थुले नामक खगोलीय पिंड पर पानी के साक्ष्य का पता लगाया है। पानी के अलावा अल्टिमा थुले की सतह पर मेथेनॉल और कार्बनिक अणुओं के साक्ष्य भी पाए गए हैं। आपको बता दें कि बीते जनवरी माह में ही अल्टिमा थुले की पहली तस्वीरें ली गई थीं। 2015 में प्लूटो मिशन को पूरा करने के बाद नासा का New Horizons mission Kuiper belt में स्थित इस पिंड के बारे में जानकारी जुटाने के लिए आगे बढ़ा था। क्यूपर बेल्ट मौलिक पिंडों का क्षेत्र है। तो प्रश्न आठ का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, अल्टिमा थुले। प्रश्न नौ, राजस्व के लिहाज से निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे बड़ी कंपनी हो गई है? A Indian Oil Corporation, B Reliance Industries Limited, C ONGC या डी एनटीपीसी। राजस्व के लिहाज से रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को पीछे छोड़ते हुए भारत की सबसे बड़ी कंपनी का दर्जा हासिल कर लिया है। 2018-19 में जहां रिलायंस इंडस्ट्रीज को 6.23 लाख करोड़ रुपए का राजस्व मिला है, वहीं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को 6.17 लाख करोड़ का राजस्व मिला है। तो प्रश्न नौ का सही जवाब होगा option B Reliance Industries Limited. प्रश्न दस, हाल ही में निक्की लौडा का निधन हो गया है, उनका संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से था? A snooker, B badminton, C golf या D Formula One car race. तीन बार के फॉर्मूला वन कार रेस विजेता निक्की लौडा का निधन हो गया है। ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते थे। प्रश्न दस का सही जवाब होगा option D Formula One car race. आइए अब नोट करते हैं आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन। आज का सवाल है, चर्चा में रहे कामी रीता शेरपा का संबंध है ए तैराकी से, बी पर्वतारोहण से, सी निशानेबाजी से या डी इनमें से कोई नहीं। आप इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल कुछ नए सवालों और इस सवाल के सही जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। नमस्कार।